और आप हम भी उसी का उपयोग कर रहे हैं, वो भी एक हिस्सा ले रहा है इस समय कम्युनिकेशन में, उसमें उसकी चर्चा है, यस, इसमें कोई शक नहीं।
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म।
लेकिन अभी हम उससे बहुत ज्यादा आंकने लगे, वो हमारी गलती होगी, ऐसा कुछ नहीं।
हम्म। हम्म।
अभी चीजें भारतीय जनता पार्टी और आर एस एस के पूरी तरह से कंट्रोल में है।
अच्छा।
और बहुत सारे आ, मैं लोगों को देखता हूँ यूट्यूब चैनलों वगैरह पे थोड़ी सी इस यात्रा से बहुत ज्यादा बड़ी बातें करने लगते हैं।
हम्म।
इतना नहीं सोचना चाहिए।
हाँ, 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 जी।
अभी अभी उसको केरल से बाहर आने दीजिए।
हम्म।
मैंने आपसे कहा ना कि केरल में बीस में से उन्नीस सीट तो वैसे ही यू पी ए को मिली थी, बीस में उन्नीस, अट्ठानवे परसेंट स्ट्राइक रेट था।
हाँ, हाँ।
तो अब उन्नीस से बीस <coughs> भाई उन्नीस से बीस हो जाएगा, एक सीट का फर्क, जो एक लेफ्ट, वो भी लेफ्ट के पास थी, कोई बी जे पी के पास तो थी नहीं।
हम्म, हम्म। हाँ,
तो वो बीस की बीस सीटें केरल की तो एंटी बी जे पी कैंप में ही थी।
हाँ।
तो केरल में यात्रा के सफल होने से, उसमें भीड़ आने से और उसमें सबका चेहरा आने से, वहाँ अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने से, अच्छा डायलॉग बनने से बहुत उम्मीदें पालना ठीक नहीं है।
हम्म।
अभी जब कर्नाटक में आएगी, महाराष्ट्र में आएगी, राजस्थान में आएगी, तब हमारी आपके समझ में आएगा कि इस यात्रा के जरिए सचमुच में किस लेवल का मोबिलाइजेशन हो रहा है।
हम्म।
क्या वो कांग्रेस की पिछली सीटों में, पिछली लोकसभा तमिल पिछली बार भी तमिल केरल वही रह जाएगा।
बिल्कुल।
ये देखने वाली बात होगी जब यह यात्रा महाराष्ट्र में दाखिल होगी, दरअसल कर्नाटक पार करके, तब हम देख के समझ पाएंगे कि इसके राजनीतिक प्रतिफल क्या आ रहे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है। सुरेंद्र जी देखिए, ये, ये शीतल जी कह रहे हैं कि अभी इसको लेके बहुत उत्साहित होने की जरूरत नहीं, अभी ये खुल के आर एस एस के उसको गणवेश को उन्होंने निशाना बनाया, फिर उन्होंने कहा कि आइए झंडा उठाइए, आप भारत जोड़ो यात्रा से जुड़िए। लेकिन ये बात शीतल जी ने बड़ी मार्की की कही कि भाई जब आप कर्नाटक में दाखिल होंगे और जब आपको वहां पर डी के शिव कुमार और सिद्धारमैया की राइवलरी से निपटना होगा, वहां पे भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट है और वहां पे दूसरे तरह की, वहां पे तो हिंदुत्व का उभार बहुत ज्यादा है। केरला तो एक बहुत मुफीद स्टेट है Rahul Gandhi के लिए और कांग्रेस के लिए। आपको, आप इसको, ये जो बात है जिसको Rahul Gandhi ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, कर्नाटक और महाराष्ट्र की यात्रा होने के बाद ही हम ये कह सकते हैं कि क्या स्थिति है। उसको मैनेज करने के लिए कांग्रेस के पास अभी कोई रणनीति है क्या आपके नजरिए से, या फिर आर एस एस को लेके ही ये चलेंगे, आर एस एस को ही निशाना साधेंगे जैसे केरला में साथ है?
देखिए, मैं ऐसा मानता हूं, जैसा शीतल ने कहा, अभी तक जो Rahul Gandhi की यात्रा है वो उनकी मन मुआफिक फील्ड पर वो बैटिंग कर रहे हैं, या उनके अनुकूल बढ़िया घास जमी हुई है, इसमें उनको कोई दिक्कत नहीं।
हम्म हम्म हम्म
और जो पब्लिसिटी भी उनको थोड़ा पॉजिटिव मिल रही है वो बीजेपी की मूर्खताओं से, उसमें कांग्रेस का मैं अपना कोई बहुत योगदान नहीं मानता हूँ। अब वो कभी स्मृति ईरानी वो कन्याकुमारी की बात कह रही है, झूठी फैला रही है, कभी उनकी भांजी को लेकर के गंदा कमेंट कर दिया जाता है, कभी किसी बच्ची को लेकर गंदा कमेंट कर दिया जाता है, जैसा अपना आर एस एस का स्टाइल। देखिए, आर एस एस का एक आप सूत्र समझ लीजिए, उनको जब चुनाव लड़ना तो ये भूल जाते हैं कि गंदा क्या अच्छा क्या।
हम्म
वो हर वो वार करेंगे जहां फूल से आपसे लड़ पाए फूल से लड़ेंगे, न उठा के गुम्मा मारेंगे आपका सर फूट जाए फूट जाए।
हम्म
बाद में फिर बहुत प्यार से आपकी बैंडेज भी करवाएंगे, हॉस्पिटल में भर्ती भी कराएंगे, देखो गुम्मा मारने से नहीं छूटते।
हम्म
अब बाय the ऐसा हुआ कि मान लीजिए कभी टी शर्ट पर कमेंट करे तो वो जो रिस्पांस उनको मिलना था वो कांग्रेस के फेवरेबल हो गया।
हम्म हम्म।
हाँ, बीजेपी की नजर है तो जैसे लोग कहते हैं कि बीजेपी इसको लेकर चिंतित है, नहीं, बीजेपी हर बात पर चिंतित है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.